नमस्कार साथियों, बात करने वाले हैं railway ALP loco pilot ki taiyari kaise karen। देखिए, आप जानते ही होंगे कि Loko pilot ki taiyari के लिए आपके एग्जाम में तीन पेपर होते हैं, C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। जो सी बी टी थ्री होता है साइको टेस्ट होता है, उसको पहले छोड़ते हैं, आते हैं C B T one, C B T two पर। देखिए, जो सी बी टी वन का एग्ज़ाम का पेपर पैटर्न होता है वही जो है सी बी टी टू में भी रहता है, तो उसी हिसाब से आपको तैयारी करना है। सबसे पहले सी बी टी वन पर फोकस करना है। तो सी बी टी वन में क्या-क्या आता है आप जानते ही होंगे। आपका जो मैथ होता है बीस क्वेश्चन होता है, रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन, साइंस के बीस क्वेश्चन और करेंट अफेयर के दस क्वेश्चन होते हैं आपके एग्जाम में। पचहत्तर क्वेश्चन होता है, पचहत्तर नंबर का होता है। एक तरह से कह सकते हैं कि क्वालिफाई नंबर होता है, मतलब कि आपको पासिंग मार्क लाना होता है पैंतीस परसेंटेज, लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है, वो मेरिट के हिसाब से बनाया जाता है कितना मेरिट जाएगी। तो लगभग जो है इसका लगभग पचास साठ परसेंटेज नंबर लाते हैं तो आपका रिजल्ट जो है पक्का बन जाने वाला है। तो उसी हिसाब से आपको तैयारी करना है कि जितना बढ़िया तैयारी करेंगे सी बी टी वन के लिए, वही सी बी टी वन का जो है तैयारी का बेस जो है आपका मजबूत होगा, तो सी बी टी टू और सी बी टी जो भी एग्ज़ाम होंगे वो आपको आसानी से निकल जाएंगे। तो सी बी टी वन के लिए आप जानते ही होंगे मैथ, रीजनिंग और करेंट अफेयर पढ़ रहे हैं, जहाँ से पढ़ते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमको पढ़ना कहाँ से है? साइंस के लिए आप पटना के खान सर जानते ही होंगे आप, बड़ा मशहूर हैं, तो उनसे आप साइंस पढ़ सकते हैं। उनका साइंस का क्लास ना हो तो ख़रीद लीजिएगा, बहुत बेस्ट रहेगा आपको साइंस के लिए। केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स आपका बढ़िया से कवर हो जाएगा, ठीक है। पटना के एस के झा सर हैं, उनका भी साइंस पढ़ सकते हैं, दोनों बढ़िया टीचर हैं, या खान सर का या एस के झा सर का। अगर सी बी टी टू के टेक्निकल बेस की तैयारी करना चाहते हैं तो पटना के एस के झा सर के साथ आप तैयारी कर सकते हैं, बढ़िया पढ़ाते हैं। देखिए, Railway के लिए पटना जो है मशहूर है बहुत, उसका समझ लीजिए कि कोचिंग का एक गढ़ है Railway के लिए, और वहाँ से बच्चे काफ़ी निकलते हैं। तो इस वजह से वहाँ के बहुत मशहूर टीचर आपके एस के झा हैं, खान सर हैं, या प्लेटफार्म कोचिंग में भी कुछ जो टॉपिक अच्छे अच्छे पढ़ाए जाते थे, लेकिन अब थोड़ा सा कम हो गया है पहले के अपेक्षा। तो आप ज़्यादातर एस के झा से पढ़ने का प्रयास करें, खान सर से साइंस पढ़ने का प्रयास कर सकते हैं, अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो आप जानते हैं उत्कर्ष वहाँ से पढ़ सकते हैं। गौरव सर का बढ़िया टीचर हैं, उनसे करंट अफेयर आपका बहुत बढ़िया तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं भैया, और जितना हो सके आप पढ़ते रहिए। भर्ती जो है निश्चित तौर पर आने वाली है, क्योंकि बहुत बड़ी इसकी मांग हो रही है Loko pilot की। लगभग चार पाँच साल हो भी गए हैं भर्ती आए हुए, तो निश्चित तौर पर भर्ती आने वाली है। आप लगे रहें, बढ़िया से तैयारी करेंगे तो आपका रिजल्ट निश्चित तौर पर हो जाएगा। जो बच्चे पॉलिटेक्निक किए हैं, आईटीआई किए हैं, ये उनके लिए होता है। तो इसमें काफ़ी तर बच्चे जो है बीटेक से आ रहे हैं आजकल। लगभग जो है पचास से साठ परसेंटेज जो बच्चे जो हैं बीटेक वाला इस Loko pilot के एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं। तो उसी हिसाब से आपको तैयारी करना है कि बीटेक वाले को काटना है आपको, ठीक है। तो उस हिसाब से आप तैयारी करते रहिए, बढ़िया से लगे रहिए, आपका रिजल्ट निश्चित तौर पर होगा। जय हिंद।